हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है सबका इस यूट्यूब चैनल पे Maths Infinity पे। तो आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है और सारे NDA एस्पिरेंट्स के लिए ये वीडियो है। आप देख सकते हैं पीछे वीडियो के लिए मैंने क्या लिखा हुआ है, थर्टी डेज स्ट्रेटेजी। जैसा कि आप जानते हैं टोटल थर्टी फाइव डेज के आसपास बचते हैं आज से लेके इक्कीस अप्रैल को एग्जाम है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। फर्स्ट जो है हमारा एग्जाम NDA का ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में इक्कीस अप्रैल को होगा। उसमें बचे हैं टोटल पैंतीस दिन और थर्टी डेज की ये स्ट्रेटजी आपके सामने लेके आया हूं और इसको वीडियो को एंड तक देखिएगा। इसमें बताने वाला हूं मैं आपको कि किस तरीके से मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं, किन चीज़ों के थ्रू आप मुझसे पढ़ के इन थर्टी डेज को प्रोडक्टिव बना सकते हो। बहुत सारे प्रिपरेशंस कर रहे होते हैं स्टूडेंट, कोई चार महीने से कर रहा है, कोई एक साल से कर रहा है, कोई दो साल से कर रहा है और कुछ स्टूडेंट तो ऐसे हैं जो इन्होंने अभी अभी एग्जाम जस्ट दिया ही है ट्वेल्थ का और वो सोचते हैं कि ट्वेल्थ का एग्जाम जस्ट दिया है तो अब ऐसा कुछ मिल जाए थर्टी थर्टी फाइव डेज में कि प्रैक्टिस भी हो जाए, कोर्स भी कुछ हद तक हो जाए और पेपर भी अच्छा निकल जाए। तो क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहला जो हर्डल है मैथमेटिक्स, उसी की बात करने आया हूं मैं। सिर्फ मैथमेटिक्स की ही तुमसे बात करूंगा क्योंकि आई टीच मैथमेटिक्स, जो मैं आपको प्रॉपर तरीके से अच्छे से बता सकता हूं। पहला पेपर सबसे बड़ा हर्डल रहता है बच्चों का। बेशक वो बच्चा, कोई बच्चा दो साल से तैयारी कर रहा है, कोई एक साल से तैयारी कर रहा है, या हो सकता है किसी बच्चे ने अभी जस्ट एग्जाम दिए हैं बोर्ड के। एंड में कुछ गलतियां ऐसी हो जाती हैं जिसकी वजह से हमारी जो प्रिपरेशन का लेवल अभी तक बढ़ा था वो गिर जाता है ग्राफ, क्योंकि बच्चे बस थॉट प्रोसेस में लगा रहता है कि क्या करे क्या ना करे, उसने इतना कर लिया होगा, मैंने इतना करा। मतलब उसका पूरा दिन में चौबीस घंटे में कुछ हिस्सा तो है जो सिर्फ थॉट्स में या फिर प्लानिंग में या फिर थिंकिंग में ही निकल जाता है। थॉट्स आ रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं या फिर दूसरों के साथ कंपैरिजन करके कहीं ना कहीं फंसे हुए हैं। तो इस टाइम पे अपने आप को इंगेज रखना बहुत ज़रूरी है। बेशक आप खुद रखिए या किसी और के द्वारा आपको रखा जाए, राइट। तो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगा उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो बच्चे अभी जस्ट ट्वेल्थ पास करके निकले हैं और ऐसा कुछ कोर्स चाह रहे हैं कि भाई थर्टी डेज की प्रिपरेशन हो जाए, मतलब कोई एक ऐसी चीज मिल जाए जिसके थ्रू कम से कम चार से पांच घंटे बस बिजी हो जाए मैथमेटिक्स के साथ, बाकी टाइम तो हम जीएटी में कवर कर लेंगे। तो उसका कोर्स मैं अभी आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। Abhyas Batch मेरा स्टार्ट हो रहा है उन्नीस तारीख से, जिसमें मैं पूरा का पूरा प्रॉपर बताने वाला हूं कि मैं क्या करवाने वाला हूं विद मॉक टेस्ट। ठीक है, आप उसको ज्वाइन करके प्रिपरेशन कर सकते हो। लेकिन मैं उन सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे इन्वॉल्व करूंगा जो बच्चे इस टाइम पे प्रॉब्लम को फेस कर रहे होते हैं। तो मैं आपको जरूर बताऊंगा जो बच्चे अभी प्रॉब्लम को फेस कर रहे होते हैं, दस से ग्यारह चैप्टर ऐसे हैं जिनको जरूर पक्का करके जाइएगा।
मैं आपको जरूर बताना चाहूंगा वो 10 से 11 चैप्टर कौन से हैं, वो यूपीएससी के फेवरेट टॉपिक होते हैं। आपको इन 30 डेज के अंदर इनकी थ्योरी को बहुत अच्छे से कंप्लीट करना चाहिए। ये मेरी एक्सपीरियंस है इतने सालों का, जरूर करना चाहिए और साथ साथ मॉक्स देते रहना चाहिए, ठीक है ना। बेशक आपने अभी ट्वेल्थ दी है या फिर आप 4 महीने वाले स्टूडेंट हो या फिर आप 1 साल वाले स्टूडेंट हो, 1 साल से प्रिपरेशन कर रहे हो, ये 11 चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी इसमें से भर भर के क्वेश्चन देता है। Set, permutation, combination, probability, stats, ये 4 चैप्टर को हमेशा एक साथ पढ़ना चाहिए, ये मेरा मानना है, ठीक है ना। सेट, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन के जस्ट बाद प्रोबेबिलिटी पढ़ना चाहिए। स्टैट्स प्रोबेबिलिटी से पहले भी पढ़ सकते हैं, बाद में भी पढ़ सकते हैं, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन सीक्वेंस ये रहे तो अच्छा है। और प्रोबेबिलिटी और स्टैट्स को मैंने इसलिए कंबाइन किया है क्योंकि जो प्रोबेबिलिटी है वो एक्चुअली स्टैटिस्टिक्स का ही पार्ट होता है, स्टैटिस्टिक्स का ही पार्ट होती है प्रोबेबिलिटी, मैथमेटिक्स का पार्ट नहीं है, ठीक है ना। जो हम इसमें डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ते हैं, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, और भी डिस्ट्रीब्यूशन होती हैं जो अभी NDA के कोर्स में नहीं है, वो प्रोबेबिलिटी जो है स्टैटिस्टिक्स का ही ब्रांच है। मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट जरूर करिए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन कॉम्प्लेक्स नंबर जरूर करिए, फंक्शन लिमिट जरूर करिए, स्ट्रेट लाइन जरूर करिए, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज एंड रेशियो वाला चैप्टर जरूर करिए। ये 11 चैप्टर अगर कोई बच्चा पूरा कोर्स नहीं करना चाहता, इस एक महीने के दौरान उसने प्रिपरेशन स्टार्ट करी है, जिसको हम बोलते हैं Crash Course, तो वो अगर किसी Crash Course को ज्वाइन करता है तो हो सकता है क्रश हो जाए। क्रश होने का मतलब है कि अगर पूरा कोर्स को देखा जाए तो पूरा कोर्स को पूरा पूरा कंप्लीट करना, थ्योरी, थ्योरी पूरी डेप्थ में पढ़ना पढ़ाना इतना आसान नहीं होता। तो अगर कोई पढ़ाता है तो इसका मतलब यह है कि वो आइडिया देगा बस और चीज़ों को ब्रशअप करेगा, माइंड मैप बनाएगा और क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएगा। अगर कोई आपसे कमिटमेंट कर रहा है कि पूरा कोर्स करवा देगा डिटेल्ड एक तीन महीने के अंदर, तो ये इम्पॉसिबल है, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। वो सिर्फ बेवकूफ़ बनाने वाली बात होती है बेटा। तो मेरी ये सजेशन है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो अभी जस्ट ट्वेल्थ पेपर देखे आए हैं, वो इन 11 चैप्टर्स को जरूर करिए। Set, permutation, combination, probability, stat से करीब अच्छा खासा माल पानी आ जाता है, मतलब अच्छा खासा 23-25 क्वेश्चन आ जाते हैं। मैटर से डिटर्मिनेंट से 10 क्वेश्चन आ ही जाते हैं, तो 33-35 क्वेश्चन हो गए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कॉम्प्लेक्स नंबर से 7-8 क्वेश्चन आ जाते हैं, 40 हो गए। फंक्शन लिमिट आराम से आपको, अगर फंक्शन से मैक्सिमम की बात करूँ तो 8 क्वेश्चन आए हैं, मिनिमम 5 तो आते ही हैं, तो 5 और 4 9 क्वेश्चन, या स्ट्रेट लाइन दे देता है 4-5 क्वेश्चन। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी रेशियो भी ठीक ठाक 8 से 10 क्वेश्चन, कई बार कम भी आए हैं लेकिन एवरेज आप 7-8 क्वेश्चन लगा लो, तो ये टोटल 60 क्वेश्चन का आपका मटेरियल रेडी है। अगर आप कोई बच्चा इन 11 चैप्टर पे भी इन 30 दिन पे काम कर ले तो कर सकते हैं। अब ये 30, ये जो 11 चैप्टर है इसमें अनुज सर कैसे हेल्प कर सकते हैं आपकी, तो मैंने अभी AGNI BATCH को लॉन्च किया था आज से 5 महीने पहले, उसमें सारे चैप्टर मैंने पढ़ा रखे हैं, तो उसके उसी के अंदर से सारी वीडियोस को निकालते मैं आपके लिए एक कोर्स लेके आया हूँ जिसके अंदर ये 11 चैप्टर की रिकॉर्डिंग्स प्लस रोज 2.5 घंटे की शाम को प्रैक्टिस मैं आपके सामने लेके आया हूँ जिसका नाम है Abhyas Batch. पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इसके अंदर क्या क्या है। Abhyas Batch की बात करें, अगर आप मेरी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, समझना पहले, सुनना ध्यान से, उसके बाद आपको डिसीजन लेना है। जो मैंने दिमाग लगाया और पूरा का पूरा प्लान बनाया बच्चों के लिए, ठीक है ना। Abhyas Batch जो है, अगर आप उसमें जाते हो तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ मैंने क्या दे दिया है बच्चों को, प्रोवाइड कर दिया है। यही ग्यारह चैप्टर जो आपका यूपीएससी की फेवरेट है, इनकी सारे रिकॉर्डिंग्स डाल दी हैं। रिकॉर्डिंग्स थोड़ी सी ज़्यादा जरूर होंगी, लेकिन अगर आप दिल से मेहनत करते हो, दिन में तीन तीन घंटे थ्योरी को पढ़ते हो, बाकी दो घंटे मेरे साथ शाम को प्रैक्टिस करते हो, बाकी टाइम जीएटी को देते हो, तो ये कवर किया जा सकता है, ऐसी बात नहीं है। तीन घंटे अगर ये वीडियोस को देखा जाए तो तीस दिन के अंदर ये नब्बे से सौ घंटे हो जाते हैं और ये चैप्टर्स कवर किए जा सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर आप जाओगे कंटेंट सेक्शन में तो मैंने recording of ten top chapters डाले हैं, इसमें स्ट्रेट लाइन ही डाला है अभी, वो भी डल जाएगा। ये सारे की सारी videos of set, videos of permutation combination, function, matrices, videos of determinant, videos of quadratic, videos of complex number, videos of limit, videos of probability, videos of statistics, right. ये सब मैंने इंपोर्ट कर दिए। और इसी के साथ साथ मैंने इस कोर्स के अंदर, I must tell you, इस कोर्स के अंदर मैंने लाइव क्लासेस भी स्केड्यूल कर दी हैं जो रात को रोज आठ बजे हुआ करेंगी, और उसके अंदर मैं सारे चैप्टर्स का mind map with practice questions करवाने वाला हूँ रोज दो घंटे। जैसे पहला, पहली क्लास मेरी जो है वो उन्नीस मार्च से है, उन्नीस मार्च को ये कोर्स स्टार्ट है। वो जो लेक्चर्स अभी मैंने दिखाए थे दो हज़ार रिकॉर्डेड लेक्चर, वो आपको खुद करने हैं, नोट्स बनाने हैं। और इनइक्वालिटी एंड लोगैरिथम का माइंड मैप, इसका मतलब है, इसका मतलब है mind map and practice question, ये जो आप दिख रहा है आपको mind map and practice question, inequality and log, quadratic equation, complex number, set, relation and binary number, permutation combination, binomial theorem, matrices, determinant. हर रोज हम एक चैप्टर कवर कर रहे हैं। अभी मैंने इक्कीस क्लासेस स्केड्यूल करी हैं और रेस्ट क्लासेस जो है उसके अंदर मैं प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ क्वेश्चंस की मिक्स। तो ये मैंने एक Crash Course तुम लोगों के लिए प्लान किया है, जिसके अंदर मैं ग्यारह मॉक टेस्ट भी दे रहा हूँ। कोई बच्चा कहता है कि सर मेरे को तो सब कुछ आता है, मुझे तो बस ये प्रैक्टिस शाम के टाइम जो आप क्लास करवाने वाले हो ना माइंड मैप वाली, उसको करना है और साथ में मुझे मॉक करना है। तो आपके लिए मॉक इसमें जो मैं ऑफलाइन मॉक टेस्ट RAFTAAR SERIES है उसको मैं यहाँ पे अपलोड कर दूंगा। जैसे आज पहला मॉक था हमारा ना रफ्तार का, तो मैंने सुबह नौ बजे अपलोड कर दिया था और उसकी आंसर की कल आ रही है और दो दिन एनालिसिस चलेगा। फिर दूसरा मॉक उन्नीस तारीख को है, तो जैसे उन्नीस तारीख को मॉर्निंग में नौ बजे आपको सेकंड मॉक मिल जाएगा। फर्स्ट मॉक तो ऑलरेडी इसमें डाल दूंगा मैं, सेकंड मॉक मिल जाएगा। तो मतलब जो RAFTAAR SERIES का स्केड्यूल था पूरा का पूरा, वो पूरा का पूरा मैंने इसके अंदर भी उतार दिया है ताकि बच्चा मॉक की भी प्रैक्टिस कर पाए। तो ये एक तरह से एक ऐसा कोर्स है जो बच्चों को इंगेज करेगा, मतलब जो उसके थॉट्स आ रहे हैं, जो प्लानिंग में लगा हुआ है, अपने दोस्त से पूछ लेता है या किसी और से पूछ लेता है, तू कहाँ से पढ़ रहा है, तू कहाँ से पढ़ रहा है, तेरा कितना हो गया, चल छोड़ यार तो मैं सितंबर के लिए पढ़ूंगा। तो अगर कोई बच्चा एक्चुअली दिल से जुड़ना चाहता है तो जुड़ सकता है। इसमें मैं पूरे एफर्ट मार दूंगा आप लोगों के लिए जितने मैं मार सकता हूँ, जिसमें मैंने सिक्सटी परसेंट एफर्ट तो सच्ची बताऊँ मारे दिए, वो ग्यारह चैप्टर की रिकॉर्डिंग तो तुम्हें दे ही दी है, जो मैंने बहुत शिद्दत से अग्नि बैच में पढ़ाई है, अभी रिसेंटली हुई है।
कुछ नहीं छूटा है बेटा उसमें, एक एक चीज़ बिखेर के रख दी है, ठीक है। प्लस जो इवनिंग में क्लासेज होंगी उससे आपका और निखार आएगा, और प्लस जो मॉक्स होंगे उनका एनालिसिस होगा वो भी यहाँ पे होगा, जो रफ्तार में होगा वो भी यहीं होगा, सेम जगह पे, ठीक है। तो कहने का मतलब है this is combined package of crash course, जिसके अंदर पूरे कोर्स की वादा नहीं है, लेकिन ये ग्यारह चैप्टर को बहुत बेहतरीन तरीके से और पूरे मैक्सिमम चैप्टर्स को शाम के टाइम पे आके, माइंड मैप का मतलब होता है सारे formulas, practice question, important expected question of every chapter जो पूछे जा सकते हैं NDA पेपर में। इसके कोर्स की फीस की बात करूं तो ये फाइव नाइन्टी नाइन का ही मैंने मात्र कोर्स रखा है, बहुत ही नॉमिनल प्राइस है ताकि हर बच्चा अफोर्ड कर पाए। वही लीजिएगा जो पढ़ना चाहते हैं, जो एक्चुअली तैयारी करना चाहते हैं। कई लोगों को, कई बच्चों को कोर्स को खरीदने का बड़ा शौक होता है कि सिर्फ कोर्स को खरीद लेते हैं उसके बाद काम नहीं करते, तो उन बच्चों के लिए ये कोर्स है जो Crash Course करना चाहते हैं, या कह सकते हैं वो उन बच्चों के लिए कोर्स है जो अपने प्रिपरेशन को थोड़ा सा ब्रशअप करना चाहते हैं, बूस्टअप करना चाहते हैं अपनी प्रिपरेशन को, ठीक है ना। ब्रशअप का मतलब रिवीजन हो जाएगी, बूस्टअप का मतलब लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आपका बढ़ सकता है। क्योंकि रोज अगर मैं आपके सामने दो ढाई घंटे के लिए शाम को आऊँगा mind map, practice question, previous year question, ये सब करवाने के लिए, तो बच्चे आपको थोड़ा सा आदत में आ जाओगे और एक प्लानिंग बन जाएगी आप लोगों की। तो अगर कोई बच्चा लेना चाहता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एप्लीकेशन का लिंक दे रखा है, उसमें जाके आप बाय करिए Abhyas Batch, और ज्वाइन करने के बाद उन्नीस तारीख से हमारी क्लासेस स्टार्ट है। लेकिन जिस दिन से आप ज्वाइन करेंगे तभी से उन ग्यारह रिकॉर्डिंग्स का और पहले मॉक का तुम्हें एक्सेस मिल जाएगा। और मॉक जो होगा वो ऐसा नहीं है वहीं अटेम्प्ट करने हैं क्वेश्चन, वो मॉक पूरा का पूरा OFFLINE MODE में है, वो उसका प्रिंट भी निकाल सकते हो और प्रिंट निकाल के आराम से तरीके से देखो, उसके एनालिसिस भी यहाँ पे आएगा, पूरा प्रॉपर लाइव एनालिसिस करेंगे उन क्लासेस के अलावा। तो this is one of the best course. ये लास्ट टाइम भी मैंने निकाला था अभ्यास, लेकिन उस टाइम इतने फीचर्स नहीं डालते जितने फीचर इस बार डाले हैं। तो कोई भी बच्चा अगर करना चाहता है इन ग्यारह चैप्टर्स को कवर जो मैंने अभी लिखे हैं बोर्ड पे, जो बहुत ही हॉट बर्निंग चैप्टर है, NDA के फेवरेट चैप्टर्स हैं, जो करना चाहता है तो ये Abhyas Batch join करके कर सकता है, ठीक है ना। Abhyas Batch उन्हीं के लिए जो अप्रैल की तैयारी कर रहे हैं। इसकी वैलिडिटी मैंने अप्रैल एंड दी है, तीस अप्रैल, कहीं सितंबर के लिए ज्वाइन मत कर लेना इसको। This is only for the April जो एग्जाम होना है, कमिंग एग्जाम जो पैंतीस दिन बाद है, ठीक है ना। तो अगर कोई बच्चा ज्वाइन करना चाहता है तो कर सकता है, और कोई भी इंफॉर्मेशन अगर आपको लेनी है आप ले सकते हो। अगर लेना चाहो मैं आपको एक नंबर प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये हमारा कस्टमर केयर नंबर है nine three one zero nine one double three seven one. You can talk to ma'am on any topic regarding this batch. You can ask anything you want.
This is a number. और इसके अलावा <clears throat> अगर कोई क्वेश्चन है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, अगर मैम बिजी रहेंगी तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, मुझे भी आप व्हाट्सएप कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Eight nine two double zero five double four five. मैं एक बार जरूर बोलूँगा, ये Crash Course बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो अभी जस्ट जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है बोर्ड का या किसी भी स्टेट बोर्ड का एग्ज़ाम दिया है और वो NDA की प्रिपरेशन करके अभी एग्ज़ाम को क्लियर करना चाहते हैं, तो ये वाला कोर्स सबसे बेस्ट कोर्स है। This is one of the finest course for CBSE और ट्वेल्थ जस्ट पास स्टूडेंट जिन्होंने अभी एग्जाम दिए हैं। 18 तारीख को इकोनॉमिक्स का एग्जाम है, तो इसलिए मैंने फाइनल जो है इकोनॉमिक्स का एग्जाम है तो मैंने 19 से ही सोचा, प्लान किया, 19 से 19 चलेगा ये, ठीक है, 21 तक या 30 तक चलेगा, ठीक है ना, क्योंकि मैं एनालिसिस जो करूंगा पेपर की वो भी इसके अंदर आएगी, ठीक है ना। तो this is one of the best course for NDA aspirants. This is not crush course, this is a crash course. You can join any time. Link is in the description box. See you there on 19th. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।